सिर्फ आलू प्याज ही नहीं, इस बारिश के मौसम में बनाइए arbi ke patte ke pakode, यानी कि पात्रा, जो कि आप बहुत ही आसानी से घर पर बना सकते हो और ये बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट भी होते हैं। देखने में ये भले ही नॉर्मल पकौड़े जैसे होते हैं, पर इनका स्वाद बहुत ही यूनिक होता है। साथ ही ये पकौड़े सेहतमंद भी होते हैं। तो आइए देखते हैं arbi ke patte ke pakode बनाने का एकदम सही तरीका। तो arbi ke patte ke pakode बनाने के लिए मैंने यहाँ पे 10 से 12 ये अरबी के पत्ते लिए हैं। तो इनको सही तरीके से बनाना भी बहुत ज़रूरी है, क्योंकि अरबी के पत्तों से कई लोगों को गले में खराश भी होती है। पर आप मेरे तरीके से ये arbi ke patte ke pakode बनाएंगे तो बिल्कुल भी गले में खिसखिसाहट नहीं होगी। तो सबसे पहले तो हमें सारे पत्तों को अच्छे से 2-3 बार पानी से धो लेना है। उसके बाद धोने के बाद इसको कपड़े से पोंछकर अच्छे से सुखा लीजिए, इसमें बिल्कुल भी नमी नहीं होनी चाहिए। साथ ही अरबी के पत्तों को हम इस तरह से बेलन से हल्का सा बेल लेंगे ताकि एकदम सपाट हो जाए, मतलब पतले एकदम बराबर से हो जाए, कहीं पे ऊपर नीचे ना हो। तो सारे पत्तों को हमें ऐसे ही तैयार करके प्लेट पर रख लेना है। अब हम इसके लिए घोल तैयार करेंगे। तो जो arbi ke patte ke pakode हैं उसको आप उड़द दाल से भी बना सकते हैं। मैं यहाँ पे बेसन का यूज़ कर रही हूँ। तो एक कप मैंने बेसन ले लिया है। बेसन में हमें एक छोटी चम्मच जीरा डालनी है, आधी छोटी चम्मच अजवाइन डालेंगे, 2 से 3 चुटकी हींग डाल दीजिए। अब इसमें आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर और कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डालेंगे। साथ ही 2 छोटे चम्मच हम इसमें आमचूर पाउडर डालेंगे, जिससे arbi ke patte ke pakode बहुत ही ज़्यादा यमी बनते हैं। इसकी जगह पे आप एक छोटी चम्मच नींबू का रस भी डाल सकते हैं। अब इसमें हमें टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल देना है और साथ में एक छोटी चम्मच मैं यहाँ पे जिंजर गार्लिक पेस्ट डाल रही हूँ। अब इसमें हमें ज़रूरत के हिसाब से पानी डालकर एकदम गाढ़ा पेस्ट बना के तैयार करना है। बिल्कुल भी इसको पतला नहीं करना है हमें। इस तरह का जैसा मैंने आपको दिखाया है इसी तरह का घोल बना के तैयार कर लीजिए, एकदम गाढ़ा पेस्ट जैसा। अब मैं आपको बताती हूँ इसे अरबी के पत्तों के ऊपर लगाना कैसे है। तो जो एक पत्ता लेंगे जो सबसे बड़ा हो साइज़ का, और उसको हमें इस तरह से उल्टा रखना है और इसके ऊपर ये बेसन लगा देना है। तो ब्रश की मदद से या फिर हाथों से ही आप इसको आसानी से सारे पत्तों के ऊपर पतली लेयर सी लगा दीजिए बेसन की। अब हम दूसरा पत्ता लेंगे और इसको हमें अपोजिट डायरेक्शन में रखना है, जैसे मैं आपको दिखा रही हूँ, और इसके ऊपर भी हमें बेसन का घोल लगा लेना है। ठीक इसी तरह से हम जो तीसरा पत्ता रखेंगे उसको भी अपोजिट डायरेक्शन में रखकर बेसन का लेप लगा लेंगे। तो ध्यान रखें एकदम पतली सी लेयर लगाएं और ऐसे ही करके हमें 4 से 5 पत्ते एक साथ एक के ऊपर एक रखकर बेसन के लेप अच्छे से लगा लेना है। तो सबसे पहले बड़े पत्ते से शुरुआत करते हुए सबसे छोटे पत्ते पे लगाकर हम इसको अब दोनों साइड से फोल्ड करेंगे और इसके ऊपर भी हमें बेसन लगाते जाना है। अब किसी एक साइड से हमें इसको इस तरह से फोल्ड करना है और फिर इसको हमें एकदम टाइटली रोल करना है। मेक श्योर जब आप इसको रोल करें तो बिल्कुल भी गैप्स ना रहे, एकदम टाइटली इसको रोल कर लीजिए और इस तरह से इनके एजेस पे भी थोड़ा सा बेसन लगा लेंगे ताकि ये अच्छे से बंद हो जाए। अब आप चाहें तो इस पर धागा भी बांध सकते हैं स्टीम करने से पहले। तो ऐसे ही हम अरबी के पत्तों के ऊपर रोल तैयार कर लेंगे बेसन का घोल लगाकर। अब जिस छेद वाले स्टीमर में हमें इसको स्टीम करना है उसके ऊपर हम थोड़ा सा तेल ग्रीस कर लेंगे और फिर इसको हमें स्टीम होने को रखना है। तो करीबन 10 मिनट के लिए हम इसको मीडियम टू लो फ्लेम पर स्टीम कर लेंगे ढककर और ढक्कन हटाए, फिर इसको एक प्लेट पर निकाल लीजिए। ये काफ़ी अच्छे से स्टीम हो गई हैं। जब ठंडा हो जाएगा तो हम इसको कट करेंगे। तो अरबी के पत्ते अच्छे से ठंडे हो गए हैं। अब हम इसको कट कर लेंगे तो आधे इंच की मोटाई में इसको कट कर लीजिए। और काटने के बाद आप चाहें तो इसको डीप फ्राई भी कर सकते हैं या फिर आप इसको सैलो फ्राई करके भी खा सकते हैं। ट्रेडिशनली इसको जैसे बनाया जाता है, मैंने वैसे ही इसको सैलो फ्राई करके बनाना बताया है। तो ये सैलो फ्राई करने के लिए मैंने यहाँ पे तेल गरम कर लिया है। इसमें हमें आधी छोटी चम्मच जीरा डालना है, एक छोटी चम्मच सफ़ेद तिल डाल देंगे, एक छोटी चम्मच हम इसमें राई डालेंगे, दो से तीन चुटकी हींग डाल दीजिए। अब इसमें हमें थोड़े से करी पत्ते डाल देने हैं। जब ये अच्छे से भुन जाए तो इसमें हम एक एक करके सारे अरबी के पकौड़े डाल देंगे और इसको एक तरफ से हमें सिकने देना है तीन से चार मिनट तक मीडियम फ्लेम पर। जब ये एक साइड से crispy हो जाए तो हम इसको पलट लेंगे और दूसरी साइड से भी एकदम गोल्डन crispy होने तक हमें इसको सेंक लेना है। तो देखिए कितने बढ़िया हमारे ये अरबी के पत्ते के पकौड़े बनके तैयार हैं। एकदम गोल्डन crispy हो जाते हैं ये सैलो फ्राई करने पे भी और इस तरह से एकदम हेल्दी भी बनते हैं और टेस्टी भी। तो कोई ज़रूरत नहीं होती डीप फ्राई करने की। तो ये सीख गए हैं, अब इनको हम प्लेट पे निकाल लेंगे। इसके ऊपर थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया डालकर सर्व कीजिए। तो ये गर्मा गर्म crispy अरबी के पत्तों के पकौड़े आप भी ज़रूर बनाइए और वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। आप हमारी वीडियो कहाँ से देख रहे हैं ये भी हमें ज़रूर बताएं। फिर मिलेंगे आपसे एक नई और मज़ेदार सी वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।